हीरो समझता है क्या?
यार अब लोग कहते हैं सबका मुँह थोड़ी बंद कर सकते ना।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया।
हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं?
नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है।
लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है। कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया।
हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं?
नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी।
फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी।
वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी।
अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की जरूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज।
आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा, क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है।
अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें। टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है रिचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय। टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत। साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफ़ी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं।
खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे। फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साउथ मूवी हिंदी में, जहां हम आपके लिए लाते हैं मजेदार फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं टाइगर श्रॉफ की डेब्यू फिल्म Heropanti की, जो 2014 में रिलीज हुई थी। क्या ये फिल्म आज भी देखने लायक है या सिर्फ टाइगर के फैंस के लिए है? चलिए जानते हैं इस रिव्यू में। फिल्म की कहानी एक टिपिकल बॉलीवुड लव स्टोरी है, जिसमें है प्यार, ड्रामा और ढेर सारा एक्शन। कहानी शुरू होती है ऋचा और राकेश के भागने से, जिनकी शादी उनके परिवार ने तय कर दी थी। फिर एंट्री होती है टाइगर श्रॉफ के किरदार बबलू की, जो इन दोनों की मदद करता है। लेकिन ट्विस्ट तब आता है जब बबलू को इन सब के पीछे असली दुश्मन का सामना करना पड़ता है। कहानी में कुछ नया तो नहीं है, लेकिन एक्शन और ड्रामा से भरपूर है। अभिनय, टाइगर श्रॉफ ने इस फिल्म से अपना डेब्यू किया और उनके एक्शन और डांस मूव्स ने दर्शकों का दिल जीत लिया। हालांकि उनकी एक्टिंग थोड़ी वीक लगती है, लेकिन उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कमाल की है। कृति सेनन ने भी इस फिल्म से बॉलीवुड में कदम रखा और उनकी एक्टिंग काफ़ी फ्रेश और नेचुरल लगी। वहीं प्रताप सिंह के रोल में प्रकाश राज हमेशा की तरह शानदार थे। निर्देशन और संगीत, साबिर खान ने फिल्म को डायरेक्ट किया है और उन्होंने इसे मसाला एंटरटेनर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लेकिन कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। वहीं फिल्म का म्यूजिक एक हाईलाइट है। रब्बा और विसल बाजा जैसे गाने उस समय काफी हिट हुए थे और आज भी याद किए जाते हैं। खास बातें, टाइगर श्रॉफ का दमदार एक्शन और स्टंट, कृति सेनन की केमिस्ट्री टाइगर के साथ, प्रकाश राज का इमोशनल और स्ट्रॉन्ग रोल। कहानी में ज़्यादा कुछ नया नहीं है, कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा खींचे हुए लगते हैं। एक्टिंग के मामले में टाइगर और कृति को और ग्रोथ की ज़रूरत थी। अगर आप एक्शन, रोमांस और मसाला फिल्मों के फैन हैं तो Heropanti आपको एंटरटेन करेगी। लेकिन अगर आप नई और गहरी कहानियों की तलाश में हैं तो शायद ये फिल्म आपको निराश करे।
फिल्म को मैं तीन स्टार दूंगा क्योंकि ये एक टाइम पास फिल्म है। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Heropanti का। आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और क्या आप टाइगर श्रॉफ की दूसरी फिल्मों का रिव्यू देखना चाहते हैं? नीचे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल साउथ मूवी हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।